Hello friends, welcome to study tricks. दोस्तों, इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं UP lekhpal के लिए ग्राम समाज एवं विकास के 1500+ इंपॉर्टेंट Question की सीरीज़ को। जैसा कि आप सब जानते हैं, इस लेक्चर सीरीज़ के जरिए जितने भी मार्केट में ग्राम समाज एवं विकास की किताबें हैं सबको हम solve कराने वाले हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे इसका सेट नंबर 26, जिसमें हम आज Arihant की बुक को स्टार्ट करने जा रहे हैं। फ्रेंड्स, पिछले कुछ दिनों से आपके सामने वीडियो लेकर हाजिर नहीं हो पा रहा था, कुछ ज़्यादा बिजी होने की वजह से। अब आपको लगातार वीडियो प्रोवाइड कराई जाएंगी और डेली प्रोवाइड कराई जाएंगी। फ्रेंड्स, बहुत जल्द से जल्द आपके सामने हिंदी के 1000+ इंपॉर्टेंट Question की सीरीज स्टार्ट की जाएगी, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट Question डिस्कस करे जाएंगे। आप सब जानते हैं 25 Question हिंदी के आना है, तो उम्मीद मेरी ये रहेगी कि आपके 22+ मार्क्स यानी 22 से ज़्यादा नंबर आपके पक्के हो जाएंगे उस लेक्चर सीरीज के जरिए, क्योंकि इंपॉर्टेंट Question लेने वाले हैं, उसका एक्सप्लेनेशन भी सही तरीके से देखें। बाकी आपके सामने जीके, UP GK और ग्राम समाज के तो पार्ट आ ही रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला Question दिया गया है, भारत में कुल कितने गांव हैं? दोस्तों, भारत में कुल कितने गांव हैं? तो जैसा कि आप सब जानते हैं, भारत एक ग्राम प्रधान देश है और 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कुल कितने गांव हैं? तो 6,40,930। अब आप इसे ध्यान कैसे रखेंगे? 640 930, एक से दो बार कह, कह लेंगे, आसानी से आपको याद हो जाएगा। तो आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स, विश्व बैंक की वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन डिवीज़न रिपोर्ट दो हज़ार दो हज़ार अठारह के अनुसार जो भारत के अंदर 6.6% विश्व की विश्व की 6.6% क्या रहती है, ग्रामीण जनसंख्या रहती है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। और भारत में लगभग 70% आबादी क्या है, ग्रामीण है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, किस विद्वान ने ग्रामीण समुदाय को लघु समुदाय की संज्ञा दी है? दोस्तों, रॉबर्ट रेडफील्ड ने नामक विद्वान ने ग्रामीण समुदाय को लघु समुदाय की संज्ञा दी है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। और लॉरी नेल्सन का एक सिद्धांत पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। इनके अनुसार मनुष्य की कहानी अधिकांशतः ग्रामीण मनुष्य की ही कहानी है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। तो इसे लेकर भी एग्जाम में Question पूछ सकते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question हमारा, ग्रामीण समुदाय उस समुदाय को कहा जाता है जहां, तो ग्रामीण समुदाय उस समुदाय को कहा जाता है जहां समाज में अनौपचारिकता, प्राथमिकता समूह की प्रधानता, यानी कि तो इसमें पहला दे रखा है समाज में अनौपचारिकता पाई जाती है, सही बात है। नेक्स्ट हमारा कृषि मुख्य व्यवसाय होता है, तो ये भी सही है। अगला है प्राथमिक समूह की प्राथमिकता होती है, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे।
अगला Question देखते हैं, उपनगरीय ग्राम वो ग्राम होता है जहाँ, तो उपनगरीय ग्राम वो ग्राम होता है जहाँ ग्रामीण तथा नगर नगरीय संस्कृति मिलती है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा, ग्रामीण एवं नगर तथा नगरीय संस्कृति मिलती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, उपनगरीय ग्राम। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, जनगणना 2011 के अनुसार ग्रामीण भारत की आबादी है। तो जनगणना 2011 के अनुसार ग्रामीण भारत की आबादी कितनी है, तिरासी पॉइंट तीन करोड़। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। जो देश की कुल जनसंख्या का कितना है, अड़सठ पॉइंट नवासी परसेंट। तो लगभग आप कितना मान सकते हैं, सत्तर परसेंट। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। और गांवों की संख्या कितनी है, छः सौ चालीस नौ सौ तीस। दो से तीन बार कह लेंगे, आसानी से आपको याद हो जाएगा। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, ग्राम शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख किस साहित्य में मिलता है? दोस्तों ग्राम शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम किस में मिलता है, वैदिक साहित्य में। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला Question देखते हैं, व्यावसायिक स्तर पर ग्रामीण क्षेत्रों में कौन सी क्रिया अधिक प्रचलित है? फ्रेंड्स, व्यावसायिक स्तर पर ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि की क्रिया अधिक प्रचलित है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। तो गाँव के निर्धारण का मुख्य आधार ही कृषि को माना जाता है। गांव के बहुत कम लोग हैं जो कृषि को छोड़कर दूसरे व्यवसाय को करते हैं। तो आप इस चीज़ को आपको पता ही होगा अगर आप गांव के अंदर रहते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक ग्रामीण परिवेश की विशेषता को नहीं दर्शाता है? तो आपको बताना है, आए हैं इनमें से चार ऑप्शन दिए गए, तो चार इनमें तीन क्या है ग्रामीण की विशेषताएं और एक नहीं है। तो इसमें कौन सी नहीं होगी आपको बताना है। तो सरल एवं समान जीवन होता है, सही बात है। सामाजिक गतिशीलता का अभाव होता है, ये भी सही है। एकल परिवार की परंपरा, ये गलत है, ये ग्रामीण परिवेश की विशेषता नहीं है। तो इसमें क्या होते हैं, संयुक्त परिवार होते हैं ज़्यादातर। नेक्स्ट है, श्रम की विशेषीकरण का महत्व होता है, तो ये भी सही है। तो इसमें ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा हमारा, एकल परिवार की परंपरा नहीं होती है। अगला Question देखते हैं, ग्रामीण समुदाय के संदर्भ में कौन सा कथन असंगत है? तो यानी कि आपको ये बताना है इसमें कौन सा कथन क्या है ग्रामीण समुदाय से में मतलब असंगत है। तो पहला इसमें दे रखा है ग्रामीण समुदाय प्राकृतिक पर्यावरण पर निर्भर करता है, सही बात है। नेक्स्ट हमारा व्यक्ति की प्रतिष्ठा का संबंध परिवार होता है, तो ये भी सही है।
अगला है जनसंख्या घनत्व कम पाया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि गांव बहुत एक बहुत बड़ा गांव होगा तो उसमें जनसंख्या मुश्किल से एक हज़ार या दो हज़ार होगी, और उतने ही बीच में अगर शहर के अंदर की बात करी जाएगी तो वहाँ इतने ही बीच में वो कई गुना ज़्यादा जनसंख्या होगी, इसलिए वहाँ क्या होता है, घनत्व ज़्यादा होता है और गांव का घनत्व क्या होता है, जनसंख्या घनत्व कम होता है। नेक्स्ट हमारा विनिर्माण कार्य का विकसित और अवस्था में होता है, तो ये क्या होता है, ये इसके लिए क्या है, असंगत है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो विनिर्माण कार्य विकसित अवस्था में नहीं होते हैं, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। तो ग्रामीण समुदाय पूर्णतः प्रकृति पर निर्भर होता है, तो इसमें ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, वर्तमान ग्रामीण समुदाय में किसी व्यक्ति की स्थिति का आकलन किस आधार पर नहीं किया जा सकता। दोस्तों वर्तमान ग्रामीण समुदाय में किसी भी व्यक्ति की स्थिति का आकलन जाति के पे के आधार पर नहीं करते हैं, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। अगला Question देखते हैं, ग्राम समुदाय का समाजशास्त्रीय महत्व किस रूप में प्रदर्शित होता है। दोस्तों पहला ऑप्शन दे रखा है प्राचीन संस्कृति के स्वाभाविक रूप में, तो सही बात है। नेक्स्ट हमारा सामाजिक संगठन एवं का प्रारंभिक रूप में, तो ये भी सही है। नेक्स्ट हमारा प्रजातंत्र का आदर्श रूप में, तो इसमें ग्राम समुदाय के समाज समाजशास्त्रीय महत्व तीनों ही हैं, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपयोग सभी, तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, gramin vikas की दिशा में सामाजिक जीवन में क्या परिवर्तन है, क्या परिवर्तन हुआ है। तो ग्रामीण विकास की दिशा में सामाजिक जीवन में क्या परिवर्तन है, तो आपको बताना है। फ्रेंड्स पहला है जजमानी व्यवस्था की समाप्ति हुई है, तो ये क्या है, इसमें परिवर्तन हुआ है, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला Question देखते हैं, महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख निम्नलिखित में से किस प्राचीन ग्रंथ में हुआ है। दोस्तों महाजनी प्रथा का सर्वप्रथम उल्लेख शतपथ ब्राह्मण प्राचीन ग्रंथ में मिलता है, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। और इसके लेखक का नाम आप ध्यान रखें, एग्जाम में Question पूछ सकते हैं, तो इनका नाम है ऋषि याग याग बालक। तो ये कौन है, शतपथ ब्राह्मण के ग्रंथ के लेखक, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला Question देखते हैं, ग्रामीण राजनीतिक जीवन में बदलाव के संदर्भ में ये कथन किनका है। जिन ग्रामीण क्षेत्रों में निम्न जातियों के लोगों की संख्या अधिक है वे प्रमुख जातियों के रूप में संगठित हो गई हैं।
तो ये कथन किसका है आपको बताना है। दोस्तों ये कथन है हमारा का किसका है? श्रीनिवास का। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। तो आधुनिक समय में ग्रामीण की, ग्रामीणों के जीवन में राजनीतिक परिवर्तन हुआ है और उनमें राजनीतिक चेतना आई है। अब वे कमज़ोर समूह में नहीं बल्कि संगठित होकर दबाव के समूह में चुने हुए प्रतिनिधियों में अपनी मांगों को मनवाने में सक्षम है। तो इसी को देखते हुए श्रीनिवास ने ये बात कही है। तो इसमें ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, समाज के व्यवस्थित रूप को क्या कहा जाता है? फ्रेंड्स, समाज के व्यवस्थित रूप को सामाजिक संरचना कहा जाता है। तो इसमें ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। सामाजिक संरचना में सामाजिक प्रतिमानों, समितियों, संस्थानों और सामाजिक मूल्यों के व्यवस्थित स्वरूप में शामिल होते हैं। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। तो इसमें ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामाजिक परिवर्तन को कौन सा कारक, सामाजिक परिवर्तन का कौन सा कारक लोगों की मकान, बनावट, खानपान, वस्त्र आदि को प्रभावित करता है? दोस्तों सामाजिक परिवर्तन का भौगोलिक कारक लोगों की, लोगों के मकान की बनावट, खानपान, वस्त्र, शारीरिक क्षमता आदि को प्रभावित करता है। तो इसमें ऑप्शन ए हमारा करेक्ट हो जाएगा, भौगोलिक कारक कारक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामाजिक परिवर्तन के आर्थिक कारक किस रूप में सहायक होते हैं? दोस्तों किस में होते हैं? अंतर्जातीय विवाह में सही है, प्रेम विवाह में ये भी सही है, सामाजिक विघटन में। तो इसमें सामाजिक परिवर्तन के जो आर्थिक कारक किस में सहायक होते हैं? इन सभी में। तो इसमें ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ये सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सामाजिक परिवर्तन का कारक नहीं है? तो आपको बताना इनमें से कौन सा सामाजिक परिवर्तन का कारक नहीं है। तो कौन सा नहीं है? सामाजिक गतिशीलता। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। तो सामाजिक परिवर्तन की ये क्या है? एक स्थिति है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, ये कोई कारक नहीं है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सामाजिक परिवर्तन का प्रतिमान नहीं है? तो किस, इनमें से कौन सा सामाजिक परिवर्तन का प्रतिमान नहीं है? समतल परिवर्तन। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। और समतल परिवर्तन सामाजिक परिवर्तन का प्रतिमान नहीं है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। ये चक्रीय परिवर्तन इसमें प्रमुख होता है और समरैखिक परिवर्तन भी होता है, उतार चढ़ाव तार परिवर्तन भी होता है, लेकिन समतल परिवर्तन नहीं होता। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, समाज में आर्थिक जगत तथा जनसंख्या के क्षेत्र में हो रहे परिवर्तन को किसके अंतर्गत देखा जाता है? तो किसके अंतर्गत देखा जाता है आपको ध्यान रखना है, उतार चढ़ाव दार परिवर्तन के।
तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। समाज में आर्थिक जगत तथा जनसंख्या के क्षेत्र में हो रहे परिवर्तन को उतार चढ़ावदार परिवर्तन प्रतिमान के अंतर्गत देखा जाता है। फ्रेंड्स, इस परिवर्तन के प्रतिमान के अंतर्गत समाज की अच्छी तथा खराब स्थिति को देखा जाता है और अच्छी स्थिति में ऊंचे भाग तथा खराब स्थिति को नीचे भाग से दर्शाया जाता है। जैसे कि आप समझ सकते हैं, इस तरह से अब उतार चढ़ाव है तो इसे हम कह सकते हैं कि अच्छी स्थिति है और ये नीचे वाले को हम कह सकते हैं कि खराब स्थिति है। तो इसे हम क्या कहते हैं, उतार उतार चढ़ावदार परिवर्तन। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव जीवन का शिशु, तरुण, प्रौढ़ तथा वृद्ध अवस्था में परिवर्तन में कौन सा परिवर्तन है? फ्रेंड्स, ये कौन सा परिवर्तन है आपको बताना। तो दोस्तों, मानव जीवन का शिशु, तरुण, प्रौढ़ तथा वृद्ध अवस्था में होने वाला परिवर्तन कौन सा परिवर्तन होता है? चक्रीय परिवर्तन। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, चक्रीय परिवर्तन। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन परिवार का कार्य अथवा परिवार के संबंध में सत्य है? फ्रेंड्स, परिवार मानव जीवन के विकास के साथ निरंतर ही पाया जाता है, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। तो पहला है यौन संबंध एवं संतान उत्पत्ति, सही है, ये परिवार का कार्य है। नेक्स्ट हमारा सामाजिक मान्यताओं को प्रदान करना, ये भी सही है। नवजात शिशुओं की देखभाल करना, तो इसमें क्या है, ये चारों ही क्या, तीनों ही क्या है, परिवार के संबंध में सत्य है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, उपयोग सभी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन परिवार की विशेषता नहीं है? तो इनमें से कौन सी परिवार की विशेषता नहीं है? रक्त संबंधों का बंधन सही है, समाजीकरण ये भी हमारा सही है, सामाजिक नियंत्रण का अप्रभावी साधन, तो ये क्या है, ये हमारे परिवार की विशेषता नहीं है। भावात्मक भावनात्मक लगाव, तो ये भी क्या है, सही है, लेकिन इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी क्या है, गलत है, सामाजिक निरंतर का अप्रभावी साधन, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, परिवार के उद्विकासी सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? दोस्तों, परिवार के उद्विकासी सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? वैकोफन। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। तो लेकिन फ्रेंड्स, एक चीज़ को आपको ध्यान रखना है, इस सिद्धांत को प्रस्तुत किसने किया था? किसने किया था? मॉर्गन ने। लेकिन आपसे पूछा जाए इसके प्रतिपादक कौन थे, तो कौन थे? बेकोफन। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्रामीण परिवार में परिवर्तन के लिए किस कारक को उत्तरदायी नहीं माना जाता है? तो ग्रामीण परिवार में, ग्रामीण परिवार के परिवर्तन के कारकों में स्थायी जीवन को क्या नहीं माना जाता है? ग्रामीण परिवार में परिवर्तन का कारक नहीं माना जाता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, स्थायी जीवन।
तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन एक संयुक्त परिवार की विशेषता नहीं है? तो संयुक्त परिवार की आपको इनमें से बताना है कौन सी विशेषता नहीं है। तो विशाल आकार सही बात है, संयुक्त परिवार का विशाल आकार होता है क्योंकि इसमें तीन या तीन से अधिक पीढ़ियाँ एक साथ रहते हैं। अगला है साझा संपत्ति, तो जब साथ में रहेंगे तो उनकी साझा संपत्ति भी होती है। नेक्स्ट हमारा सामूहिक एकता, इन सब लोगों में एक सामूहिक एकता होती है तभी तो साथ में रहते हैं, वरना अलग अलग रह सकते हैं। और ऑप्शन नंबर सी दिया गया है नातेदारी व्यवस्था की कमी, तो ये क्या है इसके लिए गलत है। तो संयुक्त परिवार की ये विशेषता नहीं है, तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन वंश, सत्ता एवं स्थान के आधार पर संयुक्त परिवार के प्रकार हैं? तो इसमें से कौन से हैं? तो पितृ पितृवंशीय परिवार, तो ऑप्शन नंबर हमारा इसमें ए करेक्ट हो जाएगा। तो वंश, सत्ता एवं स्थान के आधार पर संयुक्त परिवार प्रमुख प्रकार होते हैं। तो जिसमें हमारा पहला आता है पितृवंशीय परिवार, मातृवंशीय परिवार, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगर मातृवंशी परिवार होता तो ऑप्शन ये दिया होता ए और बी दोनों इस तरह का, या ए दोनों के बारे में दे रखा होता, तो वो तो ऑप्शन पर डिपेंड करेगा, आपको ध्यान रखना है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, पितृवंशीय परिवार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दायभाग दायभाग संयुक्त परिवार भारत के किस राज्य में पाया जाता है? तो दायभाग संयुक्त परिवार भारत के किस राज्य में पाया जाता है? आपको ध्यान रखना है बंगाल के अंदर। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स बंगाल के अलावा असम में भी रहता है, तो भी आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, बंगाल और असम में। फ्रेंड्स इस परिवार में पुत्र की संपत्ति पर अधिकार पिता के मरने के पश्चात ही प्राप्त होता है। ऐसा नहीं होता कि पिता जिंदा है और पुत्र को संपत्ति दे दे, यानी जब पिता की मृत्यु हो जाएगी तो ही पुत्र को संपत्ति दी जाएगी। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। तो इसे क्या कहते हैं? दायभाग संयुक्त परिवार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन संयुक्त परिवार के विघटन का कारण नहीं है? तो इनमें से कौन सा संयुक्त परिवार के विघटन का कारण नहीं है? व्यक्तिवाद, तो ये है। शिक्षा का प्रसार, तो ये क्या है? शिक्षा का प्रसार ये भी है, ये भी नहीं है सॉरी, लेकिन ये क्या है? सामान्य धार्मिक कर्तव्य, ये क्या है? संयुक्त परिवार के विघटन का कारण नहीं है। तो व्यक्तिवाद है, शिक्षा का प्रसार है, पश्चिम पश्चिमीकरण है, तो ये क्या है? संयुक्त परिवार के विघटन का कारण, लेकिन धार्मिक सामान्य धार्मिक कर्तव्य क्या है? इसका विघटन का कारण नहीं है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वो प्रक्रिया जिसमें समाज का निम्न वर्ग, उच्च वर्ग या प्रतिष्ठा वर्ग का अनुकर अनुसरण करता है तथा उस श्रेणी में शामिल होने के लिए प्रयासरत रहता है, क्या कहलाता है? फ्रेंड्स उसे हम क्या कहते हैं? संस्तुतिकरण। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। तो ये क्या कहलाता है? संस्तुतिकरण, जिसमें समाज का निम्न वर्ग, उच्च वर्ग या प्रतिष्ठित वर्ग का अनुसरण करता है तथा उस वर्ग श्रेणी में शामिल होने के लिए प्रयासरत रहता है। फ्रेंड्स, इस प्रक्रिया के अंतर्गत समाज का निम्न वर्ग विशेष रूप से संस्कारों, धार्मिक अनुष्ठान, कर्मकांडों एवं विचारों से प्रभावित होता है और वो उसे भी अपने जीवन में अपनाता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सरकार द्वारा किए गए वो कौन से प्रयास हैं जिसमें संशोधीकरण को प्रक्रिया, संशोधीकरण की प्रक्रिया को बढ़ावा मिला है? दोस्तों वो कौन से काम है? तो पहला है आरक्षण की व्यवस्था, सही बात है। नेक्स्ट है भूमि सुधार, तो भूमि सुधार में भी ये देखने को मिला है। नेक्स्ट है मताधिकार का अधिकार, तो ये सब क्या है? संशोधीकरण की प्रक्रिया को इन सबसे क्या है? बढ़ावा मिला है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, ये सभी। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी, कौन संशोधीकरण की, संशोधीकरण का वो भारतीय समाज पर पड़ने वाला प्रभाव नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो उच्च वर्ग का प्रभाव पड़ना, तो ये क्या है? संस्तुतिकरण का भारतीय समाज पर नहीं पड़ने वाला प्रभाव। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पश्चिमीकरण के प्रभाव से भारतीय समाज में विवाह की कौन सी प्रवृत्ति कम हुई है? फ्रेंड्स, पश्चिमीकरण के प्रभाव से भारतीय समाज में कौन से विवाह की, कौन से भारतीय समाज में कौन से विवाह की प्रवृत्ति कम हुई है? तो बाल विवाह की। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें डी करेक्ट हो जाएगा, बाल विवाह। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन पश्चिमीकरण के सकारात्मक प्रभाव है? दोस्तों आपको बताना है इनमें से कौन से पश्चिमीकरण के सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव इफेक्ट हैं। तो पहला है स्त्रियों की स्थिति में सुधार हुआ है, सही बात है। नेक्स्ट हमारा जाति प्रथा में परिवर्तन हुआ है, तो ये भी क्या है इसके लिए सही है। अगला है रोजगार के विविध अवसर मिले हैं, तो ये भी क्या है सही है। तो ये तीनों ही क्या है पश्चिमीकरण के सकारात्मक प्रभाव। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा करेक्ट होगा? ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ये सभी। आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन आधुनिकीकरण की विशेषता नहीं है? तो आपको बताना है इनमें से कौन सी आधुनिकीकरण की विशेषता नहीं है। पहला है सामाजिक विभेदीकरण, ये क्या है आधुनिकीकरण की विशेषता है। नेक्स्ट है हमारा सामाजिक गयात्मकता, तो ये भी क्या है आधुनिकीकरण की विशेषता है। ऑप्शन डी में सामाजिक संरचना में बदलाव, ये क्या है आधुनिकीकरण की विशेषता। लेकिन परंपरावाद का बढ़ावा, तो ये क्या है आधुनिकीकरण की विशेषता नहीं है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा इसमें बी करेक्ट हो जाएगा। तो आधुनिकीकरण से समाज में तार्किकता और वैज्ञानिकता को बढ़ावा मिला है, तो आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर इसमें हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये था ग्रामीण परिवेश एवं विकास का।
पार्ट नंबर छब्बीस। I hope आपने सारे Question की प्रैक्टिस अच्छे से की है। अच्छे से की है तो उम्मीद करता हूँ आपको आने वाले एग्जाम में ज़रूर हेल्प मिलेगी। तो इसी तरह से आपको अब लगातार वीडियो मिलती रहेगी। अभी चार पाँच दिन कुछ बिजी होने की वजह से वीडियो नहीं दे पा रहा था, अब आपको लगातार वीडियो प्रोवाइड कराई जाएगी। और इसके साथ साथ UP GK के आपको मिल रहे हैं और जनरल नॉलेज के भी Question प्रोवाइड कराए जा रहे हैं और बहुत जल्द हिंदी के बेस्ट इंपॉर्टेंट Question मिलने वाले हैं, जिनसे आपके पच्चीस में से आप बाईस प्लस मार्क्स पक्के मान सकते हैं lekhpal के एग्ज़ाम में। तो उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर सीरीज़ आपको पसंद आती होगी। तो लेक्चर सीरीज़ से आप जुड़े हैं तो और लोगों को भी जोड़ते रहें और वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें। अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को पहले Subscribe करो और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लो, ताकि जो मैं पीडीएफ भेजूँगा आपको सही सारी वहीं से प्राप्त होंगी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।